हाय एवरीवन, तो आप लोग का IBPS PO या फिर SBI PO के इंटरव्यू में एक बहुत कॉमन क्वेश्चन बनता है कि बेसिकली जिस प्रोफाइल के लिए आप जा रहे हो, लाइक Bank PO, IBPS PO या फिर SBI PO, उसका वर्क क्या होता है, वर्क प्रोफाइल क्या होता है, रोल्स क्या होते हैं, रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ क्या होती हैं। ये बहुत कॉमन क्वेश्चन आता है और ये आपको पता होना चाहिए आप जिस जॉब की तैयारी कर रहे हो। तो बेसिकली मैं आपको पूरा एक समरी वे में बताऊंगा कि एक दो साल के प्रोबेशन में जब ट्रेनिंग अंडर ट्रेनिंग होते हैं हम सब लोग, सभी लोग, तो उसमें काम क्या होता है, मोटा मोटा काम क्या करते हैं, ठीक है, और रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ क्या होती हैं, किस तरह का वर्क प्रोफाइल होता है, किस तरह का काम होता है, उसको जानेंगे शॉर्ट में। बहुत काम आएगी वीडियो आपके IBPS PO और SBI PO दोनों में इंटरव्यू में बहुत काम आने वाली है। सेव कर लीजिए, वन पॉइंट फाइव लगा के बैठ जाइए। देखिए, जो आपका IBPS PO की अगर बात करूं तो उसमें आपके देखो IBPS PO slash MT लिखा होता है, मतलब या तो प्रोबेशनरी ऑफिसर या तो मैनेजमेंट ट्रेनिंग। बेसिकली SBI की बात करें तो वहाँ पे इसको PO बोला जाता है, प्रोबेशनरी ऑफिसर, और IBPS PO के जो बैंक होते हैं लाइक PNB या फिर बैंक ऑफ इंडिया, वहाँ पे मैनेजमेंट ट्रेनिंग बोला जाता है। तो बेसिकली आप होते क्या, ऑफिसर लेवल पे सिलेक्टेड कैंडिडेट होते हो जो कि बैंक में एंटर करते हो, और ऑफिसर लेवल पे और मैनेजमेंट लेवल पे आपकी एंट्री करवाई जाती है। इसीलिए साथ में एक टर्म होता है, जब आप ब्रांच में एंटर करते हो तो आप लोग को, हम लोग को बोला जाता है कि J M G S scale one। इसका मतलब ये होता है कि junior management grade scale one officer हम लोग होते हैं। कहीं भी किसी बैंक में आप जाओ तो जो बैंक भी होता है स्टार्टिंग में यही होता है। होता क्या है कि जब दो साल का प्रोबेशन होता है, ये तो आपको पता है, तो उस दो साल के प्रोबेशन में हमारी दो तरह की ट्रेनिंग होती है। कोई भी बैंक हो, चाहे SBI हो चाहे IBPS हो, तो दो तरह की ट्रेनिंग होती है। एक होती है आपकी क्लासरूम ट्रेनिंग, जहाँ पे आपको चीज़ें थ्योरी वे में सिखाई जाती हैं, नॉलेज दी जाती है, क्या क्या काम होता है, किस किस तरह के ब्रांच में आपको काम मिलेंगे, ये सारी चीज़ें बताई जाती हैं। आपको बहुत सारे डिपार्टमेंट्स का विजिट कराया जाता है, हर चीज़ें कराई जाती हैं। और एक होती है आपकी in branch training. In branch training basically आपको ब्रांच में जा दिया, भेज दिया जाता है, वहाँ पे आप बैठो, जिस तरह की ब्रांच है उस तरह का आप काम करो, सर्टेन ड्यूरेशन के लिए होता है। फॉर एग्जांपल अगर मैं SBI की बात करूँ तो SBI में दो साल का प्रोबेशन कुछ इस तरह से डिवाइड होता है कि स्टार्टिंग के छः महीने में आपको डाल दिया जाता है ब्रांच में, स्टार्टिंग से ही आप जाते हो ब्रांच में चले जाते हो, एक जनरल बैंकिंग की आपको ट्रेनिंग होती है, अभी समझाऊंगा। दूसरा फिर आप छः महीने जाते हो SME training के लिए, उसको भी बताऊंगा। और उसके बाद आप एक साल के लिए जाते हो रूरल ब्रांच में, और उसके बाद आपका कंफर्मेशन होता है। तो दो साल का इस तरह से बटा होता है। ऐसी IBPS में होता है, लाइक PNB में, बैंक ऑफ इंडिया में, अलग अलग तरह से बैंक अलग अलग तरीके से करवाते हैं। कोई पहले ट्रेनिंग करवा देता है और कोई बाद में ब्रांच में भेजता है। SBI में क्या है, ब्रांच में भेज देंगे, फिर बीच में आपको दो तीन हफ्ते के लिए, तीन हफ्ते के लिए गांधीनगर सेंटर में या फिर दिल्ली के सेंटर में, लखनऊ के SBI LD में कहीं ना कहीं आपको बुलाएंगे और वहाँ पे आपकी ट्रेनिंग करवाएंगे। तो इस तरीके से होता है, ठीक है। तो मान लो जब ट्रेनिंग होती है तो क्या काम क्या होता है समझते हैं। जैसे मान लो मैं जनरल बैंकिंग की बात करूँ, और ये हर बैंक में होता है। जब आपको ब्रांच में भेजा गया तो जनरल बैंकिंग मतलब होती है जब आप किसी ब्रांच में एंटर करते हो, ऐसा कस्टमर एंटर करते हो, तो आप जितनी चीज़ें अपने अराउंड देख रहे होते हो, जो जो चीज़ें छोटी मोटी हो रही होती हैं, वो सारी जनरल बैंकिंग में आती हैं, ठीक है। जैसे अकाउंट ओपनिंग का काम कोई कर रहा होता है तो भी जनरल बैंकिंग में आता है, चेक डिपॉजिट का काम वो भी इसमें आता है, N E F T R T G S हो रहा होता है, अच्छा चेक हो गया, डी डी हो गया, ATM card की इंक्वायरी हो गई, ठीक है, ये सारा जनरल बैंकिंग में आता है। अब आप बोलो भैया ये तो क्लरिकल काम होता है, PO क्यों सिखाया जाता है? देखिए PO होता क्या है, PO और जो MT होता है होता क्या है, आप लोग बेसिकली आप लोग को बेसिकली क्या होता है कि आगे जाके आपको ब्रांच मैनेजर बनना होता है। तो दो साल में आपको इस तरह से ट्रेन किया जाता है कि आप जब दो साल बाद असिस्टेंट मैनेजर बनो, जब किसी ब्रांच को हेड करो, क्योंकि दो साल बाद क्या होता है, कंफर्मेशन के बाद आपको छोटी सी ब्रांच दी जा सकती है। अब आप पूरे ब्रांच के हेड हो तो आपको ब्रांच में क्या क्या एक्टिविटी हो रही है from a clerical perspective to management perspective, सब कुछ पता होना चाहिए। ये बात समझ में आ रही है? तो इस तरीके से आपको हर चीज़ सिखाई जाती है। तो जब जनरल बैंकिंग होती है तो वहाँ जो सारी चीज़ें मैंने बताई वो तो सिखाई जाती है। साथ में जो अभी आपके बैंकिंग के प्रोडक्ट्स हैं, लाइक मान लो अगर एसबीआई की बात करूँ तो योनो के बारे में अच्छी डिटेल जानी होती है। आप कस्टमर्स को योनो के बारे में समझाते हो, योनो लाइक ठीक है, अब योनो प्रमोशन नहीं करूँगा मैं, लेकिन योनो के बारे में सब कुछ अच्छे से बताई दिया जाता है। फिर साथ में जो क्रॉस सेलिंग होती है और भी चीज़ें होती हैं वो सब सिखाया जाता है आपको इस टाइम पे। जनरल जैसे मान लो लोन के काम छोटे मोटे होते हैं, मान लो पर्सनल लोन हो रहा है, होम लोन हो रहा है, तो उनका डॉक्यूमेंटेशन, उनकी फाइलिंग कैसे करते हैं, क्या क्या डॉक्यूमेंट इकट्ठा करते हैं, क्योंकि बाद में जाके दो साल बाद आपको ही लोन करना है, तो आपको पता होना चाहिए एटलीस्ट कि डॉक्यू लोन का पूरा प्रोसेस क्या होता है, स्टार्टिंग फ्रॉम डॉक्यूमेंटेशन, फिर प्रोसेसिंग कैसे होती है, फिर आगे फॉरवर्ड कैसे होता है। तो ये सारी चीज़ें बेसिक बेसिक सिखाई हैं। तो मोटा मोटा ये काम सिखा दिया गया। उसके बाद जो हमारी सेकंड ट्रेनिंग होती है वो होती है एसएमई ट्रेनिंग। अब एसएमई का बहुत डीप में नहीं जाऊंगा, आप लोग कंफ्यूज जाओ, इतना जान लो। एसएमई ट्रेनिंग मतलब जो बिजनेस वाले लोन्स होते हैं, बड़े लोन्स, लाइक मान लो एक करोड़ के हो गए, दो करोड़ के हो गए, दस करोड़ के हो गए, बीस करोड़ के हो गए, तो ये सारे लोन्स आपके एसएमई ब्रांच से या फिर एसएमई लोन्स होते हैं। तो वहाँ पे उनको भी हमको सिखाया जाता है। वहाँ पे हम एक डिफरेंट टाइप की ट्रेनिंग आप लोग करते हो, जहाँ पे आपको कंपनी की बैलेंस शीट पढ़नी होती है, कंपनी का प्रोजेक्ट देखना होता है, किसी भी कंपनी को आप इतना बड़ा लोन दे रहे हो तो उसका प्रोजेक्ट को इंस्पेक्शन करना होता है, रॉ मटेरियल चेक करने होते हैं, क्या कंपनी का फ्यूचर प्रोजेक्ट है, क्या किस पे काम करना चाहती है, क्या इंपोर्ट करेगी, क्या एक्सपोर्ट करेगी, तो वो पूरा कंपनी वाला लोन होता है। तो एक वो सीखते हैं। फिर जो थर्ड है, जैसे हम लोग के भी चल रही है, वो आपकी होती है रूरल ट्रेनिंग। रूरल ट्रेनिंग मतलब रूरल में जब आप गांव में जाते हो तो वहाँ पे जो ब्रांच आपको अलॉट होती है, वहाँ पे मैक्सिमम आपको केसीसी, आपने पढ़ रहा होगा समय किसान क्रेडिट कार्ड, उसके बारे में देखते हैं, केसीसी लोन के बारे में देखते हैं, फार्मर्स का जितना भी मतलब पर्सपेक्टिव होता है उनको किस तरह से लोन दे सकते हो, उसको क्या क्या होते हैं, उस पर किसान विकास पत्र और जितनी चीज़ें होती हैं फार्मर्स वाली, वो सारी आपको रूरल ट्रेनिंग में सिखाई जाती है, जो कि करंटली चल रही होती है। तो इस तरीके से क्या होता है कि आपका हर जगह यही होता है, ठीक है। मेरी बैंक ऑफ इंडिया वाले फ्रेंड से बात हुई तो उन्होंने भी यही बताया कि उन लोग का भी ऐसा होता है, उन लोग को पहले ब्रांच में डाल दिया, फिर बुलाया गया था ट्रेनिंग के लिए, फिर उन लोग की ट्रेनिंग हुई तीन हफ्ते की, वो ट्रेनिंग करके आए, फिर से वापस ब्रांच में आ गए। अच्छा, उसके बाद क्या होता है कि आपको एक चीज़ और पता होना चाहिए, बैंक में एक कॉन्सेप्ट होता है मेकर चेकर का, ठीक है। मेकर चेकर का मतलब जैसे मान लो जो क्लरिकल कैडर होता है वो मेकर होता है। जैसे मान लो कि आ, कोई आया पैसा निकालने तो उसकी एंट्री बनती है। अब उस एंट्री को मेकर ने बनाया कि मान लो जो है पचास हज़ार निकालना है। अब गलती से गलती से ठीक है, मान लो पचास हज़ार की जगह पाँच लाख हो गया, तो चेकर के पास वो क्यू बच जाती है, जिससे चेकर चेक कर लेता है कि हाँ जो एंट्री हो रही है, जो भी कैश निकालना है, सब कुछ सही हो रहा है कि नहीं हो रहा है। तो इसीलिए मेकर चेकर कॉन्सेप्ट है जिससे गलतियां ना हो, गलतियां अवॉइड करने के लिए कॉन्सेप्ट बनाया गया है। जो चेकर होता है वो ऑफिसर कैडर का होता है। अब वो ऑफिसर या तो आप I P S P O जो है वो बन के जा सकते हो, S B I P O बन के जा सकते हो, या फिर जो क्लरिकल से प्रमोट होते हैं ऑफिसर्स वो हो सकते हैं, ठीक है। तो ये सारा बेसिकली काम होता है आपके बैंक में, ठीक है। That's it, bye bye and take care.